Hello friends, welcome again in our channel Veenu diaries. आज हम बात करेंगे कि पति पत्नी में आखिर झगड़ा होता क्यों है। देखिए, जहाँ पर आए दिन तलाक होते रहते हैं, लेकिन हमारे भारतवर्ष में वहीं पर पति पत्नी के रिश्ते को एक जीवन भर का रिश्ता माना गया है। पति पत्नी के रिश्ते को जीवन भर का ही नहीं दोस्तों, यहाँ तक भी माना गया है कि ये सात जन्मों का रिश्ता होता है। सात जन्मों तक हम pati patni को किसी न किसी रूप में साथ ही रहना पड़ता है। हमारे भारतवर्ष में तो यहाँ तक भी मान्यता है, लेकिन फिर भी हम pati patni me jhagda होता है। तो आज हम इसका कुछ रीजन जानेंगे, आखिर क्यों pati patni me jhagda होता है। देखिए, सबसे पहले तो हमें ये बात समझनी होगी, pati patni दोनों अलग ही परिवार में पले बड़े हैं। दोनों अलग ही परिवार है तो दोनों की मेंटेलिटी अलग होती है, दोनों की सोच अलग होती है, दोनों का नेचर अलग होता है। क्योंकि दोनों अलग-अलग परिवार में पले बड़े हैं तो दोनों एकदम दोनों एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं। लेकिन दोनों डिफरेंट होते हुए भी जब दोनों एक दूसरे से मिल जाते हैं तो एक हो जाते हैं और एडजस्टमेंट करना सीख जाते हैं। इसके एडजस्टमेंट के बाद भी pati patni me jhagda होता है। तो आज हम वही रीज़न जानेंगे कि इतना एडजस्टमेंट होने के बाद भी दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे बीच झगड़ा होता है। तो झगड़े का जो हम, मैं आज आपको यहाँ पर तीन ऐसे रीज़न बताऊंगी जिनकी ही वजह से हम पति पत्नियों में आपस में झगड़ा होता है। ज़्यादातर झगड़ा इन तीन वजह से होते हैं और कोई रीज़न नहीं होता है। और एक तरह से देखा जाए तो तीनों ही रीज़न बहुत छोटे होते हैं। एक तरह से इनके अगर नज़र डाली जाए तो कुछ भी नहीं है, लेकिन बात वहाँ हो जाती है जब ये झगड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है, जब हमारे बीच मनमुटाव हो जाता है तो बात वहाँ पर नया रूप ले लेती है, नया मोड़ ले लेती है। तो आज हम उन्हीं रीज़न को जानेंगे जिसकी वजह से हमारे बीच झगड़ा होता है। तो फर्स्ट नंबर पे जो रीज़न आता है वो आता है हमारे थर्ड पर्सन। कोई भी, वो थर्ड पर्सन कोई भी हो सकता है, हमारे रिलेटिव भी हो सकते हैं, हमारे परिवार भी हो सकते हैं, पेरेंट्स भी हो सकते हैं, या फिर हमारे बच्चे भी हो सकते हैं। थर्ड पर्सन में कोई भी आ सकता है जिसकी वजह से हमारे बीच झगड़ा होता है। जैसे आपका परिवार होता है, कोई एक दूसरे को कोई किसी की भी फैमिली वाला किसी को कमेंट करता है तो वाइफ हस्बैंड से बोलती है कि उन्होंने मुझे ऐसा बोला और आप नहीं बोले, आपको बोलना चाहिए था, और हस्बैंड नहीं बोलते हैं, या हस्बैंड वाइफ को बोलता है कि तुम्हारे परिवार वालों ने ऐसा बोला तो मतलब तुम्हें इस पर कुछ बोलना चाहिए था, तुम नहीं बोली, उनका साथ दिया। तो मतलब थर्ड पर्सन की वजह से हमारे बीच झगड़ा होता है। या फिर हमारे बच्चों को लेकर भी हो जाता है कि बच्चों में कोई गलती करते हैं, या बच्चे पढ़ाई में अच्छे नंबर नहीं लेकर आते हैं, या बच्चे बात नहीं मानते हैं, मतलब आपस में झगड़ते रहते हैं, तो भी हम क्या करते हैं कि एक दूसरे को ब्लेम करते हैं कि तु, तुम्हारी वजह से ऐसा हुआ, हस्बैंड वाइफ को बोलता है कि तुम्हारी वजह से ऐसा हुआ, वाइफ हस्बैंड को बोलती है कि तुम्हारी वजह से ऐसा हुआ। मतलब कुल मिला के थर्ड पर्सन की वजह से झगड़ा हो रहा है। हम दोनों एक दूसरे को समझ गए हैं, दोनों अपना जीवन एडजस्टमेंट के साथ अच्छे से रहते हैं, लेकिन जो थर्ड पर्सन होता है उसी की वजह से हमारे बीच झगड़ा होता है। या फिर हमें किसी के यहाँ जाना होता है, हस्बैंड को जाना होता है, वाइफ को नहीं जाना पसंद होता है, या वाइफ को अपने फैमिली वाले फैमिली के पास जाना अच्छा लगता है, बहन के पास या अपने पेरेंट्स के पास, और हस्बैंड को नहीं पसंद है, नहीं अच्छा लगता कि आए दिन जाया जाए अपने किसी मतलब रिलेटिव के यहाँ पर। तो इस बीच से हमारे बीच नोक-झोंक हो जाती है। और एक तरह से अगर हम इस पर नज़र डालें, अगर हम बैठ के सोचें तो कुछ भी नहीं है, थर्ड पर्सन थर्ड पर्सन कोई भी नहीं है। हम दोनों एक दूसरे का साथ बहुत खुश भी हैं और एडजस्टमेंट के साथ रहते हैं, लेकिन थर्ड पर्सन की वजह से झगड़ा हो रहा है। और झगड़ा होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये झगड़ा कभी-कभी इतना बढ़ जाता है कि हम दोनों आपस में दस दिन पंद्रह दिन नहीं बात करते हैं, जो एक नया रूप ले लेती है। जब पति पत्नी के बीच बात होनी बंद हो जाती है, जब पति पत्नी एक दूसरे से अपनी बात करते ही नहीं है और मन में कुछ बैठाए रहते हैं, मन में उनके कुछ और ही चलता रहता है कि उसने ऐसा क्यों बोला, उसने मेरे परिवार वालों को ऐसा क्यों बोला, या बच्चों के लिए मुझे ऐसा क्यों बोला, मन में इस तरह की बातें बैठा लेते हैं। और वो जो सोच होती है ना, कोई भी बैठाए, एक पार्टनर, कोई भी दो, दोनों पार्टनर होते हैं, दोनों अपने अंदर जब ये सोच रखेंगे तो झगड़ा बढ़ जाता है। और झगड़ा ऐसा हो जाता है कभी-कभी तो ये नया रूप ले लेता है। और हम कभी इस पे अगर बैठ के सोचें, कभी इस पे आप झगड़ा होते हैं तो आप कभी बैठकर सोचिए कि ये कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि हमारे बीच अपनी वजह से तो झगड़ा ही नहीं होता है, अपना तो दोनों डिफरेंट होते हुए भी हम एक दूसरे के साथ एडजस्ट के साथ रहते हैं, हमारा अपना तो कोई झगड़ा ही नहीं है। झगड़ा क्या है? थर्ड पर्सन, और जिसको हमें हमारे लिए कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन फिर भी हम झगड़ते रहते हैं। तो पहला हमारा ये हो गया कि थर्ड पर्सन की वजह से झगड़ा होता है। सेकंड हमारा पॉइंट होता है हमारा काम को लेकर। हमारा जैसे कि दोनों हस्बैंड वाइफ वर्किंग होते हैं, दोनों ऑफिस जाते हैं, तो सेम टाइम जाते हैं, सेम टाइम घर आते हैं, और घर आने के बाद एक तो वो थक जाते हैं, थकने के बाद उनका जो तनाव होता है वो भी एक कहीं ना कहीं हमारे झगड़े का रीज़न होता है। बच्चे आके परेशान करते हैं तो हस्बैंड सोचता है कि वाइफ बच्चों को संभाले, मैं आराम करूँ, वाइफ सोचते है कि मैं भी थक कर आई हूँ कि ये संभाले, मैं आराम करूँ। तो कहीं ना कहीं हमारी जो एक्सपेक्टेशन होती है एक दूसरे से, वो हमारे झगड़े का कारण बनती है कि हम एक दूसरे से इतनी ज़्यादा उम्मीद रखते हैं कि मेरे लिए वो काम करे, मेरे लिए ये काम करे, तो जो वो नहीं होता तो हम एकदम से फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। एक तो हमारी थकान रहती है कि हम ऑफिस का काम भी करते हैं, ऑफिस से थक हार के आए हैं, और जब घर में पहुंचते हैं तो ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो और ज़्यादा हमारा झगड़ा होता है। और अब आता है थर्ड पॉइंट। थर्ड पॉइंट होता है पैसों को लेकर। हस्बैंड वाइफ कभी भी अगर कभी कुछ झगड़ा भी होता है तो वो होता है पैसों को लेकर।
तुमने ज़्यादा खर्च कर दिए या तुमने कम खर्च किए, या तुमने तो वहाँ दे दिए, तुमने उसमें खर्च कर दिए, तुमने बच्चे को ले आए, अपने लिए ले आए, या मेरे लिए नहीं लाए। तो कुल मिलाकर ये हमारा पैसों को लेकर कुछ पैसा कहीं किसी फैमिली में होता है कि पैसों की कुछ शॉर्टेज रहती है या फिर मिसयूज रहता है, तो आपस में एक दूसरे को सेविंग पे ध्यान देते हैं, कुछ कुछ नहीं देते, या वाइफ ज़्यादा जोड़ना चाहते हैं या हस्बैंड सेविंग पे ज़्यादा पसंद करता है, तो दोनों को पैसों को लेकर तनाव होता है। मतलब अंडरस्टैंडिंग का नहीं है पैसों को लेकर, जो कि अगर देखा जाए तो पैसे भी हमारे लिए इतनी वैल्यू नहीं रखते हैं जिसकी वजह से हमारे बीच झगड़ा होता है। तो दोस्तों बस यही कारण होते हैं जो पति पत्नी आपस में झगड़ते हैं। और अगर देखा जाए तो तीनों ही कारण कोई वैल्यू नहीं रखते हैं, इनमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो हमारे झगड़े का कारण बने, लेकिन फिर भी पति पत्नी आपस में इन चीज़ों को लेकर ही झगड़ते रहते हैं। कोई बात नहीं, दो बर्तन होते हैं तो खड़कते तो हैं ही, और जहाँ प्यार होता है वहीं पर तो तकरार भी होती है, क्योंकि कहते हैं ना दोस्तों, अगर प्यार होगा तो लड़ाई झगड़ा भी होना स्वाभाविक है। अगर हम जिस दिन हमारे बीच से प्यार ख़त्म हो जाएगा तो उस दिन लड़ाई झगड़े भी ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि जो हमारे हम जिससे प्यार करते हैं उसी को तो हम बोल भी सकते हैं, उसी को तो हम कह भी सकते हैं। तो दोस्तों कोई बात नहीं, ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लड़ते रहिए, झगड़ते रहिए, लेकिन आपस में प्यार बनाए रखिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर भी ज़रूर करिएगा, और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।